Hello friends, welcome all of you to my channel. आज का टॉपिक हमारा, हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि आपको कि बहुत से लोगों ने ये सवाल पूछा था हमें कि hydroponic fodder जो हम लोग जो बनाते हैं, जो हमारे Goats नहीं खाते या कैटल्स नहीं खाते, तो हमने बोला था आपको कि हम उसके ऊपर एक वीडियो बनाएंगे। तो आज का वीडियो हमारा उसके ऊपर है कि बहुत से लोगों का ये कंप्लेंट है कि हमारे कैटल्स Goats फॉडर क्यों नहीं खाते। तो मैं आपको दो पॉइंट्स बताता हूँ जो हमने इसमें वर्कआउट किए हैं। तो पहला पॉइंट ऐसा है कि आप अगर कोई आपके पास कैटल्स है, मतलब गाय है, भैंस है या फिर बकरियां है या फिर शीप्स है, तो उसमें होता क्या है कि आप जो फॉडर बनाते हैं ये इंपॉर्टेंट है कि आप किस तरीके से बनाते हो। अगर आप गलत तरीके से फॉडर बना रहे हो और उसको अगर कोई स्मेल आ रहा है, कोई गंदा बदबू आ रहा है, तो बदबूदार फॉडर कौन सा भी शीप्स या Goats खाते नहीं है। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि कैटल्स मतलब गाय है या भैंस है, वो कभी कभी खा जाती है क्योंकि वो बहुत बड़ा कैटल है, उतना उनके ध्यान में नहीं आता है। पर बेसिकली Goats है वो बहुत सेंसिटिव है उनके खाने के मामले में। अगर उसको थोड़ा सा भी स्मेल आता है तो फिर ऐसे टाइप के वो फॉडर बिल्कुल नहीं खाते। तो आपको आपका तरीका बदलना है कि ये जो फॉडर जो आप ग्रो कर रहे हैं वो सही तरीके से ग्रो कर रहे हैं कि नहीं। मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने बताया था कि आपको कम से कम 9 से 10 पैरामीटर्स आपको कंट्रोल करने हैं। मतलब बेसिकली फॉडर खराब होने के मैं रीजंस बताता हूँ आपको। कभी कभी आप गलत टाइप के सीड्स यूज़ करते हो, मतलब ब्रोकन सीड्स होते हैं। कभी कभी आपका ओवर वाटरिंग की वजह से उसको फंगस आ जाता है, और अगर खराब सीड है उसको ज़्यादा ओवर वाटरिंग करेंगे तो वो पूरा फॉडर सड़ जाता है। तो अगर ऐसा फॉडर, hydroponic fodder अगर आप आपके Goats को या कैटल्स के खिलाएंगे तो डेफिनेटली वो नहीं खाएंगे। अगर गलती से खाया भी उन्होंने तो उनको तकलीफ हो सकता है क्योंकि उसमें पॉइजन तैयार हो जाता है कुछ। अगर वो ज़्यादा सड़ा है तो फिर उसमें डेफिनेटली पॉइजन तैयार हो सकता है और उनके कैटल्स को थोड़ा डैमेज हो सकता है, मतलब उनको थोड़ा डायरिया हो सकता है। तो वो आपको ध्यान में रखना है कि आपको जो खिलाना है वो फ्रेश होना चाहिए और हाइजीनिक होना चाहिए। तो आपका जो तरीका है अगर वो गलत तरीका है तो फिर वो डेफिनेटली आपका कैटल्स या Goats नहीं खाएगा। दूसरा एक पॉइंट है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कैटल्स क्यों नहीं खाते या फिर Goats. देखिए, बेसिकली जो Goats है या फिर जो कैटल्स है उनको कोई भी उनका डाइट में अगर आप अचानक कोई चेंज करेंगे, जो उनका पैटर्न है रोज का, मतलब अगर आप उनको ग्रीन फॉडर, ड्राई फॉडर खिला रहे, कॉन्सेंट्रेट खिला रहे, और अचानक अगर आप ये hydroponic fodder उनको खिलाना चालू करेंगे तो उनका बॉडी पे स्ट्रेस आता है। ठीक है, भले वो बहुत अच्छा चीज़ रहेगा फिर भी उनको जल्दी एक्सेप्ट नहीं होता है।
मतलब अगर 100 Goats में से अगर हम लोग अगर एक्सपेरिमेंट करेंगे तो ना, तो 20-25 Goats है ना वो खाएंगे नहीं, क्योंकि उनको एक्सेप्ट नहीं होता है, उनका जो पैटर्न है वो खाने का वो अचानक चेंज हो जाता है। तो मैं आपको क्या बोलूँगा कि ये आपको कैसा ट्राई करना है, आप जो उनको अभी फिलहाल जो खिला रहे हैं उसमें आपको थोड़ा वो परसेंट कम करते जाना है और hydroponic fodder धीरे धीरे आपको उनको फीडिंग चालू करना है। 1, 2, 5 दिन में उनको प्रैक्टिस आप करेंगे, थोड़ा ये खिलाओ थोड़ा वो खिलाओ, फिर थोड़ा आपका जो ड्राई फॉडर या ग्रीन फॉडर या कॉन्सेंट्रेट है वो थोड़ा कम करते जाओ और ये hydroponic fodder खिलाते जाओ। फिर थोड़ा उनको ये स्विच हो जाएगी ना इसके ऊपर, तो उनके बॉडी पे स्ट्रेस नहीं आएगा। अगर स्ट्रेस नहीं आएगा तो फिर वो बहुत प्यार से खाएंगे। तो मतलब कभी कभी ये ध्यान में नहीं आता है, हम लोग बोलेंगे कि hydroponic fodder का क्वालिटी भी बहुत अच्छा है, दिखना भी बहुत अच्छा है, पर वो खाते नहीं है। तो बहुत से लोगों को ये क्वेश्चन मार्क पड़ता है कि हमने इतना खर्चा किया है, 5,000, 10,000, 1 लाख, 2 लाख, पर वो बनाने के बाद 1-2 दिन खिलाने की कोशिश करें तो वो खा रहे नहीं है। तो मैं आपको बोलूँगा कि कम से कम आपको एक 10 से 15 दिन आप उसको थोड़ा खिलाइए, थोड़ा थोड़ा ट्राई करिए, थोड़ा थोड़ा इंट्रोड्यूस करिए, फिर एक बार वो आदत हो जाएगी, फिर वो फिर आगे आराम से वो खा सकते हैं। और जो उनका जो करंट जो आपका फीड है वो आप थोड़ा कम करके ये बढ़ा सकते हो। तो इस तरीके से आप थोड़ा चेंजेस कर सकते हो। मतलब दो ही पॉइंट है इसमें, आपको ज़्यादा सोचना नहीं है। ये दो रीज़न के वजह से ही शायद वो कैटल्स या Goats खाते नहीं है, तो इतना सोचने वाला ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये पॉइंट्स आप पा लिए तो फिर आपको टेंशन नहीं आएगा। होप मुझे ऐसा लगता है कि जिन लोगों का ये सवाल था कि नहीं खा रहे उनको ये जवाब मिल गया होगा। अगर फिर भी उसमें कुछ डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग एक ऐसा बनाने वाले हैं, बहुत से लोगों ने ये हमें पूछा है कि ये जो hydroponic fodder बना रहे हैं हम लोग, ये डेफिनेटली वर्कआउट होता है क्या? बहुत से लोगों ने ये सवाल पूछा है और ये सीरियस सवाल पूछा है कि ये सचमुच वर्कआउट होता है क्या? बहुत से लोगों ने ऐसा कमेंट्स किया है, नेगेटिव कमेंट्स किया है कि ये तो फॉडर सिस्टम पूरा फेल है, कोई बिजनेस करने के हिसाब से ये लोगों ने फ्लोट किया है, एक्चुअली ये वर्कआउट होता नहीं है। तो वो थोड़ा सीरियस टॉपिक है, मैं अगले वीडियो में वो कवर करने वाला हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो आप ध्यान से सुनिए और अगर आज के वीडियो में कुछ डाउट्स है तो आप मुझे डेफिनेटली सवाल पूछिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।